एक बार फीर कानूनी पजुड़े में फसे बॉलिवूट के दबंग खान पत्रकार के साथ बद सलुकी सल्मान को पड़ी महंगे फिर से कोट कचाहरी के फेरे में पड़े सल्मान खान लगता है सल्मान खान का कोट कचाहरी का चकर कभी खत्म नहीं होने वाला आए दिन किसी न किसी एक कानूनी विवाद में फसते रहते हैं कंटुवसीज तो सलमान के बस आगे पीछे गूमते रहते हैं इसी वच्छा से विवादों का सुल्तान भी उन्हें कहा जाता है उनके काले हिरन मामले से तो दुनिया वाकिफ है वहीं अब एक बात फिर सलमान कानूनी बच्छडे में पड़ गए हैं हाँ वो बात अलग है कि सलमान का ये विवाद नया नहीं बलकि पुराना है कुछ साल पहले सलमान ने एक पत्रकार से बदसलूकी की थी जिस पर अब कोट ने एक्षिन लेते हुए एक्टर को समन जारी किया है रेपोर्ट के मुताबिक सलमान खान को मुंबई की अंधेरी मजिस्ट्रेट कोट में 5 अपराईल को पेश होना है जानकारी के मुताबिक कोट ने एक्टर को आईपीसी की धारा 504 और 506 के तहट अपराध के लिए तलब किया है कोट ने पत्रकार अशुक पांडे के साथ कथित तौर पर दुर्वेवहर करने के लिए सलमान खान को नोटे इशारी किया है इस मामले में सलमान खान पर आईपीसी की धारा 504 और 506 के तहट आरूप लगाए गए है आपको बता दें कि ये पूरा मामला साल 2019 में चर्चा में आया था इस मामले में पत्रकार अशुक पांडे ने सलमान पर आरूप लगाया था कि उन्होंने उनके साथ दुरवेभार और मार पीट की थी ये घटना तब हुई जब टीवी पत्रकार ने सलमान को साइकल चलाने के दोरान फिल माने की कोशिश की थी उन्होंने कहा कि सलमान के बॉड़ी गार्ड से अनुमती लेने के बाद उन्होंने उसे शूट करना शुरू किया था लेकिन सलमान इस बाद से नाराज हो गए थे और उन्होंने अपने बॉड़ी गार्ड को मुझे पीटने के लिए कहा था इतना ही नहीं अपने आरोपों में आगे उन्होंने बताया कि सल्मान खान ने उनके साथ मार पीट की और बाग में उनका फोन छीन लिया जिसके बाद अशोक पांडे ने अस्थानिय पुलिस से संपर्क किया पत्रकार अशुक पांडे ने अपने शिकायत में सल्मान खान और उनके बोडिगार्ड नवाज शेक के खिलाफ आपराधिक कारवाई करने की मांग की थी वह इस मामले में अब पांडे ने कहा कोवीड नाइंटीम के कारण मामले में देरी हुई मैं घटना के दिन से ही नियाई के लिए भटक रहा हूँ और आखिरकार मुझे खुशी है कि अदालत ने मेरी शिकायत पर एक्शन लिया और अभिनेता के खिलाफ समन जारी किया है अदालत के आदेश के मुताबिक इस मामले के सबूत और पुलिस की जाच रिपोर्ट के अधार पर आरोपियों के खिलाफ कारवाई के लिए काफी है समन जारी होने के बाद दर शिकायत पर महानगर या नयाईक मजिस्ट्रेट के समक्ष अप्राधिक कारवाही के शुरुवात है अदालत ने कहा कि एक बार प्रक्रिया होने के बाद आरोपी व्यक्तियों को अदालत के सामने पेश होना पड़ता है वैसे आपको बता दें कि सलमान खान के विवादों की लिस्ट बहुत लंबी है कई सालों से उनका नाम विवादों में आता रहता है इससे पहले सलमान का नाम काले हिरन शिकार मामले, हिट एंड रन मामले, एश्वारिया राय के साथ मार पीट का मामला में भी जुड़ चुका है वहीं पनवेल में बुजूर पड़ोसी के साथ भी उनका कानूनी जगड़ा चल रहा है